एरियाज रिलेटेड टू सर्कल्स। तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। क्लास टेंथ का ये एक चैप्टर है, that is area related to circles. अगर हम सर्कल की बात करें तो अब तक आप सर्कल के पैरीमीटर, सिंपली एक नॉर्मल सर्कल का एरिया या फिर अलग-अलग चीज़ों के perimeter like rectangles, square, parallelograms, triangles, इन सभी का एरिया आपने फाइंड आउट कर लिया है अपनी पहली कुछ क्लासेस में या कुछ चैप्टर्स में। लेकिन अगर हम डेली लाइफ में देखें तो डेली लाइफ में हम बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स देखते हैं जो सर्कुलर शेप में होते हैं, लाइक आपके साइकिल का wheel, like cake, like drain covers. तो बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो सर्कुलर शेप में होते हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं। सो, सो इन्हीं कुछ रीज़न की वजह से कि हमारे आसपास बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो सर्कुलर शेप में होते हैं, तो वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं। दैट्स वाई हम जो सर्कुलर फिगर्स होते हैं उनका पैरामीटर्स और एरिया कैलकुलेट करना सीखते हैं, और वो सारी चीज़ें अब हम इस चैप्टर में सीखेंगे। सबसे पहले हम किसी भी एक सर्कल का स्टार्ट करेंगे। हम किससे स्टार्ट करेंगे? वो करेंगे एक सर्कल के पैरीमीटर से, कि उसका पैरीमीटर क्या होता है। पैरीमीटर का मतलब है दैट इज सर्कमफ्रेंस। इसके बाद हम सर्कल का एरिया फाइंड आउट करेंगे और इस चीज़ का यूज़ करके, दैट इज़ जो हम पैरामीटर फाइंड आउट कर रहे हैं, एरिया फाइंड आउट कर रहे हैं, ये जो हम नॉलेज गेन करेंगे इसका यूज़ करके और बहुत सारे अलग-अलग स्पेशल टाइप्स के हम फिगर्स देखेंगे, उनका एरिया फाइंड आउट करेंगे, जिन्हें हम आगे के कुछ टॉपिक्स में पढ़ेंगे, लाइक सेक्टर एंड सेगमेंट में। ये दो वर्ड्स हैं जिनके बारे में आगे हम डिस्कशन करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक से, that is perimeter of a circle. अगर हम पैरीमीटर देखें कि एक सर्कल का पैरीमीटर क्या होता है, तो जनरली हमें पता है कि एक सर्कल का जो पैरीमीटर होता है वो होता है टू पाई आर। ये बहुत ईजी है। पाई की वैल्यू यहाँ पर होती है three point one four one six and R यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है रेडियस को। लाइक like अगर हम पाई की बात करें तो पाई के बारे में आपने देखा था, ये एक इरेशनल नंबर है जो कि एक non terminating not repeating decimal होता है, जिसे हम बहुत सी जगह ट्वेंटी टू अपॉन सेवन की तरह से भी यूज़ करेंगे। तो हमें पैरीमीटर तो पता है कि एक सर्कल का पैरीमीटर क्या होता है, ये आप बहुत ईजिली डिटरमाइन भी कर सकते हैं, दैट इज़ ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। और वहीं अगर हम एक सर्कल का एरिया देखें तो आपने बहुत पहले कभी देखा होगा कि एक सर्कल का जो एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. ये सिंपली आपको पता भी होगा कि एक सर्कल का जो एरिया आता है वो आता है पाई आर स्क्वायर. तो हमें दो चीज़ें यहाँ पर अपनी प्रीवियस क्लासेस के अकॉर्डिंग पता होनी चाहिए। फर्स्ट थिंग is that कि एक सर्कल का जो पेरीमीटर होता है वो होता है टू पाई are and एक सर्कल का जो एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. अब इसी टॉपिक से रिलेटेड हम कुछ एग्जाम्पल्स ट्राई करेंगे, लेकिन अगर आपको यहाँ पर पेरीमीटर और एरिया में कंफ्यूजन है तो उसे कंप्लीट कर लेते हैं, एक बार दूर कर लेते हैं। पेरीमीटर एक तरह से सरकमफ्रेंस होता है। सरकमफ्रेंस का मतलब कि आपने एक सर्कल के चारों तरफ अगर एक राउंड कंप्लीट किया है तो एक राउंड कंप्लीट करने में आप जितना डिस्टेंस चलते हैं उसे कहते हैं हम किसी भी सर्कल के या किसी भी और ऑब्जेक्ट का पेरीमीटर। लाइक आप एक सर्कुलर ग्राउंड में गए, आपने एक राउंड कंप्लीट करा, आपने मेजर करा कि आप 400 मीटर आपने टोटल एक राउंड कंप्लीट करने में रनिंग करी, तो उस ग्राउंड का जो पेरीमीटर होगा वो होगा 400 मीटर। और एरिया होता है कि अंदर वो सर्कल कितनी जगह कवर कर रहा है, एक तरह से एरिया कितना कवर कर रहा है। एरिया की एसआई यूनिट होती है मीटर स्क्वायर और पेरीमीटर जो कि एक लेंथ है उसकी एसआई यूनिट होती है मीटर। तो हमें यहाँ पर ये चीज़ें भी ध्यान रखनी है, जब कभी भी हम एरिया से रिलेटेड क्वेश्चंस करते हैं तो हमें प्रॉपर यूनिट्स का भी यूज़ करना है। तो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट एग्जाम्पल से, that is example number one. The cost of fencing a circular field at rate of 24 per metre is 5280 rupees. The field is to be plowed at the rate of 0.5 rupees per meter square. Find the cost of plowing the field. सबसे पहले काफ़ी सिंपल एक ही हमें स्टेटमेंट दी गई है, हमने सीखा है प्रीवियसली टॉपिक्स में कि हम कैसे स्टेटमेंट से अपने अकॉर्डिंग जो हमें चाहिए नॉलेज उसे गेन करते हैं। तो सबसे पहले इस एग्जाम्पल को देखते हैं। इस एग्जाम्पल में ये कहा गया है कि एक सर्कुलर फील्ड है, उसे फेंसिंग, जब कभी भी हम फेंसिंग करते हैं तो हम चारों तरफ करते हैं, हम अंदर के एरिया में फेंसिंग नहीं करते, हम बाउंड्रीज पर फेंसिंग करते हैं। और बाउंड्रीज पर फेंसिंग करने का मतलब है एक तरह से हम सिर्फ पेरीमीटर का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर यह कहा गया है कि टोटल जो किसी ने पे करा, जो कॉस्ट आया वहाँ पर फेंसिंग करने का, वो था 5280 रुपीज़ और पर मीटर की जो फेंसिंग का कॉस्ट आता है वो होता है 24 रुपीज़। तो सबसे पहले हम यहाँ से ये कैलकुलेट कर लेते हैं जो फेंसिंग है वो कितनी मीटर की हुई है। तो सिंपली बस हम लेंथ को एक तरह से कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे, या फिर हम कहें एक तरह से हम पेरीमीटर कैलकुलेट कर रहे हैं। तो पेरीमीटर उस सर्कल का और we can say circumference उस सर्कल का आ जाएगा 5280 अपॉन 24, जो कि आएगा 220 के इक्वल। नेक्स्ट, यहाँ से हमने ये तो कैलकुलेट कर लिया कि उस सर्कल का जो पेरीमीटर है वो है 220 मीटर। नेक्स्ट हम यहाँ से एक चीज़ ये कैलकुलेट कर सकते हैं, ये जो हमारे पास सर्कुलर फील्ड है इसका रेडियस क्या है, क्योंकि यहाँ पर हमें कोई रेडियस नहीं गिवन और अगर हमें एरिया फाइंड आउट करना है क्योंकि क्वेश्चन में ये कहा गया है कि हमें ये बताना है कि टोटल कॉस्ट कितना लगेगा अगर हम उस पूरी फील्ड पर खेती करें, यानी कि प्लॉ करें, तो टोटल कॉस्ट कितना लगेगा अगर हर मीटर स्क्वायर का, यानी कि पर मीटर स्क्वायर का जो कॉस्ट आता है, यानी कि अगर आप वन मीटर स्क्वायर पर प्लॉइंग करते हैं तो उसका कॉस्ट 0.5 रुपीज़ आता है। तो टोटल फील्ड का हमें कॉस्ट बताना है कि टोटल फील्ड में कितना एक्सपेंडिचर होगा या कितना खर्चा आएगा। तो सिंपली सबसे पहले इसके लिए हमें एरिया ही फाइंड करना होगा। और एरिया हम कैसे फाइंड कर सकते हैं? एरिया हम तब फाइंड कर सकते हैं जब हमें रेडियस पता हो। तो अब हम दोबारा सरकमफ्रेंस वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, क्योंकि हमें पता है सरकमफ्रेंस अभी जो हमने फाइंड करा वो आया है 220 मीटर, और सरकमफ्रेंस हमें एक और चीज़ के इक्वल पता है, वो होता है टू पाई आर के। तो हम लिख देंगे two pi r equal two hundred twenty. Next जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पाई की वैल्यू पुट कर देंगे, जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया है कि पाई की वैल्यू होनी चाहिए ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, तो हम इसे वही वैल्यू पुट कर देंगे और इसे नेक्स्ट लिखेंगे, that is two multiplied by twenty two by seven multiplied by r is equals to two hundred twenty. Next हम इसे प्रॉपरली लिख लेते हैं, बाकी टर्म्स को हम राइट साइड शिफ्ट कर देते हैं, आर को सिर्फ यहीं रख लेते हैं। तो हमारे पास आएगा r equal two hundred twenty multiplied by seven upon two multiplied by twenty two, और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा थर्टी फाइव, यानी कि जो हमारी रेडियस है यहाँ पर वो है थर्टी फाइव मीटर। अब हमें एरिया फाइंड करना है उस फील्ड का, तो ये काफ़ी सिंपल है, सिर्फ हमें एरिया का फॉर्मूला यूज़ करना है, और एरिया का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. तो पाई हमारे पास यहाँ गिवन है, पाई की वैल्यू है twenty two upon seven multiplied by radius हमने फाइंड कर ही लिया है, वो है thirty five multiplied by thirty five. तो एरिया ऑफ the field आ जाएगा हमारे पास twenty two upon seven multiplied by thirty five multiplied by thirty five. Next यहाँ सेवन से थर्टी फाइव कट हो जाएगा तो आएगा twenty two multiplied by five multiplied by thirty five. अब ये हमारा एरिया आ चुका है, that is three eight five zero. Three eight five zero हमारा एरिया होगा उस पूरी फील्ड का। तो हम लिख लेंगे area of the field is three eight five zero metre square. और हमें पता है अगर हम वन मीटर स्क्वायर पर खेती करेंगे और we can say जो खर्चा आएगा वन मीटर स्क्वायर पर वो होगा ज़ीरो पॉइंट फाइव रुपीज़। तो सिंपली हम थ्री एट फाइव ज़ीरो की मल्टीप्लाई ज़ीरो पॉइंट फाइव में कर देंगे तो हमारा कॉस्ट भी आ जाएगा, जो कि होगा three eight five zero multiplied by zero point five, that is one nine two five.
That is one thousand nine hundred twenty five rupees. तो ये काफ़ी सिंपल है। यहाँ पर हमें एक तरह से पेरीमीटर नहीं गिवन था, हमने पेरीमीटर कैलकुलेट करा। इसके बाद पेरीमीटर का यूज़ करके हमने रेडियस कैलकुलेट करा, रेडियस का यूज़ करके एरिया कैलकुलेट करा और एरिया जब हमारे पास आ गया तो उसकी डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन कर दी पर मीटर जो हमारा कॉस्ट गिवन था क्वेश्चन में उसमें। तो यही चीज़ें हमें इस चैप्टर में करनी है। इस फर्स्ट सेक्शन में तो हम यही सारी चीज़ें करेंगे, आगे के नेक्स्ट सेक्शंस में हम और ज़्यादा चीज़ें पढ़ेंगे, अलग-अलग शेप्स को कैलकुलेट करेंगे और एक नया कंसेप्ट भी सीखेंगे।